अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है फिर से एक बार मेरी यूट्यूब चैनल Brainstorming Knowledge में। जैसा कि आप बखूबी जानते हैं कि हमने जो ग्रामेटिकल पोर्शन था फोर्थ और सिक्स्थ सेमेस्टर इंग्लिश का, वो आज इस वीडियो से हम इख्तिताम पे पहुंचाएंगे। हमने group discussion, interview and presentation, ये तीन टॉपिक्स मैंने अपलोड किए हुए हैं और जिन्होंने वो वीडियोस नहीं देखे, मैं डिस्क्रिप्शन में उनकी लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ से जाके वो देख सकते हैं। ठीक है, बाकी कुछ character sketch मैंने वो भी अपलोड किए हुए हैं, इजी वर्डिंग में है, आप समझ सकते हैं, वो विद एक्सप्लेनेशन में मैंने एक्सप्लेनेशन भी एक्सप्लेन भी किया है उनको, बट, uh, वर्डिंग भी बहुत ईजी है, या कुछ समरीज़ हैं, तो मैं सबकी लिंक इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप जाके वो चेकआउट कर लें। ठीक है, तो आज का हमारा लास्ट टॉपिक है that is telephone communication. Telephone communication simply mobile phone पे बातचीत करना,
मोबाइल फ़ोन पे कम्युनिकेशन करना, एक दूसरे से राब्ता करना, उसी को हम telephone communication कहते हैं। इसमें stages पढ़नी है telephone communication की, डेफिनेशन पढ़नी है और कुछ टिप्स यानी कि कुछ पॉइंट्स जो आपको टेलीफोन कॉल करते समय वो टिप्स आपको याद रखने होते हैं और वही करने होते हैं, वो हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम डेफिनेशन पे नज़र डालते हैं। A telephone communication is an oral communication between two persons. Telephone communication ये एक oral communication मतलब ज़ुबान से जो की जाती है, ज़बानी, ठीक है, आ, दो पर्सन्स के दरमियान, दो शख्सों के दरमियान जो कम्युनिकेशन ज़बानी की जाती है उसको हम telephone communication कहते हैं। The remarkable progress with information communication technology ICT, telephone remains one of the most used mode of communication that helps us to communicate over long distances. ये एक notable progress information communication technology की है कि जो टेलीफोन ईजाद किया, इन्वेंट किया, ये एक रिमार्केबल प्रोग्रेस हुई है। Telephone remains one of the most used mode of communication that helps us to communicate over long distances. Telephone जो है ये एक ऐसा मोड ऑफ कम्युनिकेशन है जिसके ज़रिए हम बड़ी डिस्टेंसेस पे लोगों के साथ कम्युनिकेशन कर सकते हैं, अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। ठीक है, ये ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाने वाला मोड ऑफ कम्युनिकेशन है। In this communication we can exchange our thoughts, ideas, feelings etcetera with each other. इस कम्युनिकेशन के ज़रिए हम अपने आइडियाज़, थॉट्स, फीलिंग्स, ये सारी चीज़ें इनका इजहार कर सकते हैं। Okay, telephonic communication is very essential and important nowadays. Telephonic communication essential बन चुकी है, अहम बन चुकी है, ज़रूरी है आजकल। ऐसा कोई घर नहीं होगा आज जिस घर में एटलीस्ट एक मोबाइल फ़ोन नहीं होगा। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह आज फूड इंपॉर्टेंट है, इसी तरह टेलीफोन का होना घर में लाजमी है।
It saves our time and money as well. Telephone हमारा टाइम भी और हमारे पैसे भी बचाता है। देखिए, पहले लेटर्स भेजनी पड़ती थी, बड़ा टाइम लगता था और एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा आता था, खर्चा भी ज़्यादा आता था उस पर, उसे मतलब मैसेज को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। लेकिन अब हम with in minutes, with in minutes क्या विद इन सेकेंड्स हम दुनिया के किसी भी कोने में हम मैसेज सेंड कर सकते हैं। Transfer of data, money, picture etcetera is also done by this type of communication. हम पैसे आज एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मनी ट्रांसफ़र, बिलें हम आज भर सकते हैं। आप मोबाइल फ़ोन के बारे में जो आप मतलब जानते हैं वो सारा लिखना होता है, ठीक है। मतलब जिस तरीके से का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, शॉर्ट आएगा तो आप इतना लिख सकते हैं। अब अगर थोड़ा लॉन्ग आता है आठ मार्क्स का या पाँच मार्क्स का, तो आप थोड़ा सा इसको इलाबरेट और कर सकते हो। जो भी आपको यूजेस लगते हैं मोबाइल फ़ोन पे, आप जो जो करते हो वो वो लिखना है बस, सिंपल, ठीक है। तो हम डाटा, पिक्चर्स, ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र करते हैं इस टाइप ऑफ कम्युनिकेशन के ज़रिए। telephone communication में जो दूसरा पोर्शन है इसका, stages ऑफ telephone communication, इसके दो स्टेजेस हैं। Means when you are the caller, जब आप कॉलर होते हो, मीन्स कि कॉल करने वाले, जब आप यहाँ से कॉल करते हो, and when you are the receiver, या जब आप कॉल को रिसीव करते हो। ये दो स्टेज, दो फेजेस हैं telephone communication के। पहले हम देखते हैं कि जब आप कॉलर होते हैं तो आपको क्या करना होता है। इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, जब आप कॉल करते हैं किसी को तो आप आ, पहले अपना नाम बोलते हो या ये बताते हो कि हम कहाँ पे रहते हैं, नाम क्या है, किस मकसद से फ़ोन किया, ठीक है, इंट्रोड्यूस करते हो खुद खुद को। State the purpose of call, जो मकसद होता है कॉल करने का उसको आप स्टेट करते हो, मतलब कॉल करने का मकसद क्या है, एम क्या है, वो आप कहते हो। Bid farewell and end the call, यानी कि एक अच्छी फेयरवेल, यानी कि जब आप फ़ोन काटते हो तो फिर गुड बाय या अस्सलाम वालेकुम वापस करते हो लास्ट में, या फिर अल्लाह हाफिज़ या फ़ी अमानिल्लाह, ऐसी बातों का इस्तेमाल करते हो, तो ये बिड फेयरवेल में आता है। एंड एंड द कॉल, एक इंपॉर्टेंट बात, कॉलर को ही कॉल एंड करनी होती है। मतलब आपने किसी को कॉल की तो बात करने के बाद आपको ही कॉल एंड करनी है। मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको सिंपल। आपने कई दफ़ा कस्टमर केयर वालों को कॉल की होगी और बात ख़त्म करने के बाद वो आपसे ये कहते हैं कि अब कॉल कट कीजिए, ठीक है। वो ये नोट्स किया होगा आपने, वो कभी भी कॉल कट नहीं करते हैं। कॉल को आप नहीं एंड करना होता क्योंकि कॉलर आप होते हैं, क्या पता आपको और कुछ पूछना हो, ठीक है, इसलिए रिसीवर कॉल नहीं काटता है, ये ज़रूरी बात है। Number second is when you are the receiver, जब आप रिसीवर होते हो, जब आप कॉल पिक करते हो, listen carefully to the caller. सबसे पहले जो भी कॉलर आपको कहता है उसे अच्छे से सुनना होता है, carefully. Pause the call if caller wants to talk someone else.
कॉल को पास करना है अगर कॉलर किसी दूसरे से बात करना चाहता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे रिलेटिव्स होते हैं, वो हमें फ़ोन करते हैं और हमारी मदर से बात करना चाहते हैं, फादर से या सिस्टर या ब्रदर किसी से भी, तो कॉल को पास करना चाहिए। मतलब ये सिचुएशन, मैं ये नहीं कहता हूँ कि पास ज़रूरी करनी चाहिए, ये सिचुएशन के हिसाब से देखना चाहिए कि हमें करनी है या नहीं करनी है, वो आप वहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि हर कोई जिसके पास फ़ोन होता है वो मैच्योर होता है, उसे समझ में आ जाता है कि मुझे ये कॉल फॉरवर्ड करनी भी है या नहीं। Number third is bid farewell at the end. End में आपको मतलब बिड फेयरवेल, अच्छा फेयरवेल यानी कि रुखसत देनी होती है। तो ये स्टेज से टेलीफोनिक कन्वर्सेशन कम्युनिकेशन के। इसके बाद आते हैं tips और points for a good telephone call. कौन से पॉइंट्स आपको याद रखने होते हैं एक अच्छी टेलीफोन कॉल के लिए, कौन से टिप्स, वो ये हैं। मैंने 10-11 टिप्स लिखे हुए हैं, इसमें बहुत सारे टिप्स आते हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, बट आप इतने अगर लिखते हो एग्जाम में, ये एग्जामिनेशनल पर्पज़ के लिए मैं वीडियोस बना रहा हूँ, तो ये काफ़ी है। Number first, pick the call immediately if you are a receiver, यानी कि अगर आपको कॉल की जा रही है, आप रिसीवर हैं, तो आप जल्दी कॉल उठाइए, ठीक है, क्योंकि आ, कभी किसी को इमरजेंसी भी हो सकती है। आप वेट करोगे कि अब बेल निकले, तीन चार बेल्स निकले, तो परेशानी हो सकती है किसी को, ठीक है, हादसा हो सकता है कहीं पे या एक्सीडेंटल फायर एट्सट्रा, आप समझ सकते हैं कि इसलिए कॉल जल्दी उठानी चाहिए। नंबर सेकंड, ग्रीटिंग्स। कॉल उठाने के बाद ग्रीटिंग्स, सलाम पेश करनी है। If you are either caller और रिसीवर, चाहे आप रिसीवर हैं या कॉलर हैं, तो हमेशा ग्रीटिंग्स, सलाम पेश करना ये ज़रूरी है। Number third, give and take introduction, लेना भी है और देना भी है। इंट्रोडक्शन उस बंदे से जो कॉल कर रहा है उसे पूछना है कि आप कौन हो, या आपने सेव किया हुआ तो आप फिर आपको पता होती है, या अपना इंट्रोडक्शन देना होता है। Ask for the purpose of the call, call करने का मकसद क्या है वो पूछना है आपको, या अगर आप कॉलर हैं तो वो बताना है कि मकसद क्या है कॉल करने का। Make good use of language, good use language का गुड यूज़ करना है, हार्श वर्ड्स या गालियाँ गलोच वगैरह ये नहीं करना है। Don't use harsh and dirty language, जो मैं अभी बोला बता रहा था कि हार्श वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करना है, डर्टी लैंग्वेज यूज़ नहीं करनी है फ़ोन पे। Be to the point on phone calls, to the point, जो भी बात करनी होगी टू द पॉइंट करनी है, ये ज़्यादा खींचना नहीं है फ़ोन पे। ये एक आदत बना लेनी चाहिए कि ज़्यादा देर तक फ़ोन पे बात नहीं करनी, ये एक बैड हैबिट है जो भी ज़्यादा फ़ोन के साथ चिपके रहते हैं। Number eight is don't blackmail anyone emotionally, mentally etcetera on a call. कभी कभार ऐसा भी होता है कि लोग आ, लड़की की आवाज़ लगाकर लड़कों को फ़ोन करते हैं, मतलब वो लड़के ही होते हैं, वो मतलब ब्लैकमेलिंग कर रहे होते हैं या मेंटली टॉर्चर करते हैं, इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं, तो ये चीज़ें भी नहीं करनी चाहिए। इवन कि हमें इस्लाम भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है।
Number nine point is think about what you want to talk because illegal talkings may create problems. सोचना चाहिए, दो बार नहीं तीन बार सोचना चाहिए जब भी आप फ़ोन पे बात करते हैं, क्योंकि आपकी बातें जो हैं वो रिकॉर्ड रहती हैं, आपकी बातें कभी भी ट्रेस की जा सकती हैं। इसलिए इस चीज़ का ख़याल रखें कि जो भी आप बोलते हैं उसको अच्छे से पहले परखें, ख़ुद सोचें कि ये सही है या नहीं। ठीक है, अगर इलीगल वर्ड्स आप कहते हैं तो उससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। End the call on a pleasant thanks for calling, अल्लाह हाफिज़ एट्सेट्रा। फिर कॉल एंड करनी है ऑन ए प्लेजेंट मीन्स कि अच्छे अंदाज में, थैंक्स फॉर कॉलिंग ऐसा बोलना है, या अल्लाह हाफिज़ फ़ी अमान अल्लाह ऐसा बोलना है लास्ट पे। Keep your phone silent where necessary, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अपना फ़ोन साइलेंट रखना चाहिए वेयर नेसेसरी, जहाँ पे भी इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप मस्जिद के अंदर जाते हैं तो रिंग टोन्स वगैरह बजते रहते हैं। हम फ्राइडेज़ के दिन रोज़ सुनते हैं कि कुछ लोगों ने गाने लगाए होते हैं, कुछ लोगों ने नात वगैरह, तो ये गलत बात है। जहाँ पे भी लगे कि यहाँ पे फ़ोन कॉल नहीं आनी चाहिए, हम वर्दी प्लेस में हैं, हम एक अच्छी जगह पे हैं, पाक जगह पे हैं, तो वहाँ पे फ़ोन का इस्तेमाल बिल्कुल जहाँ पे मना किया जा रहा हो तो इसलिए वहाँ पे फ़ोन साइलेंट रखे। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप और भी पॉइंट्स लिख सकते हैं जो भी आपको लगता हो। तो ये आज का टॉपिक था टेलीफोनिक कम्युनिकेशन। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।